So welcome back your our YouTube platform Drishti Agriculture. और आज के इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके इलेवेंथ बोर्ड एग्ज़ाम और ट्वेल्थ बोर्ड एग्ज़ाम के साथ साथ जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम और जो कि मतलब कि जितने भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोर्सेज़ की आप तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया था कि sir calculate the plant population पर वीडियो एक हमें एग्जांपल के थ्रू बताइए कैसे हम प्लांट पॉपुलेशन पर हेक्टेयर उस पार्टिकुलर क्रॉप के लिए हम निकालेंगे। और या इसको हम सीड रेट भी कह सकते हैं। इसी बेसिस पर आप सीड रेट की भी कैलकुलेशन पर हेक्टेयर या जो गिवन एरिया आपको दिया होगा उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे प्लांट पॉपुलेशन निकालेंगे यदि आप नर्सरी यानी कि तैयार कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए आप कैसे प्लांट पॉपुलेशन निकालेंगे पर्टिकुलर एरिया के लिए या पर हेक्टेयर के लिए। मैं दोनों तरीके से यहाँ पर आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको पर्टिकुलर एरिया जो दिया होगा उसके लिए, फिर मैं आपको पर हेक्टेयर के लिए बताऊंगा। तो एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया था तो उसके लिए मैं यहाँ पर वीडियो बनाऊँ। बाकी ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देखें और बाद में अपनी जो भी क्वेरीज हैं तो आप कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आपका लिया गया है क्या कह रहा है कि कैलकुलेट द प्लांट पॉपुलेशन. यहाँ पर आपको प्लांट पॉपुलेशन बतानी है, ठीक है। क्या बतानी है? Plant population. Calculate the plant population per plot, मतलब एक प्लॉट है आपका, पर प्लॉट के अकॉर्डिंग बतानी है एंड पर हेक्टेयर। अब यहाँ पर देखिए दो चीज़ बता रहा है, पर plot बतानी है जो आपको गिवन एरिया दिया है प्लॉट का, और पर हेक्टेयर, मतलब दो चीज़ें यहाँ पर, पर हेक्टेयर से भी बतानी है और पर plot भी बतानी है। फॉर ग्राउंड नट, मतलब कि मूंगफली के लिए, ग्राउंड नट क्रॉप के लिए आपको प्लांट पॉपुलेशन बतानी है। Groundnut crop grown on area जो दिया है आपका, ये plot का एरिया आपको दिया है nine two into sixty metre square, ठीक है, nine two into sixty metre square and spacing is about thirty into fifteen centimetre square, ठीक है। अब यहाँ पर एक बेसिक बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि देखिए जितनी भी आपकी हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स होती हैं जैसे कि टोमेटो, बनाना, ठीक है, और ब्रिंजल और चिलीज़, ठीक है, जितनी भी आपकी हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड क्रॉप्स हैं तो उनमें जो स्पेसिंग जो होती है वो मीटर में होती है। किस में होती है? मीटर में होती है। और इसके अतिरिक्त जो आप जितने भी आपके सीरियल्स, ऑयल्स, फाइबर्स और जो मतलब कि जितनी भी क्रॉप्स होती हैं उनमें सब आपकी क्या होती है, जो स्पेसिंग होती है किसमें होती है? सेंटीमीटर में होती है, ठीक है।
अब जो चूँकि ग्राउंडनट है क्या है, एक लेग्यूम क्रॉप है, ठीक है, लेग्यूम क्रॉप है, तो इसमें जो स्पेसिंग आपको दी गई है थर्टीन इंटू फिफ्टीन सेंटीमीटर दी गई है और एरिया आपको ninety into sixty metre square ये पर plot का दिया गया है। इसका तो आपको बताना ही बताना है और साथ में आपको पर हेक्टेयर भी प्लांट पॉपुलेशन कैलकुलेट करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें जो क्वेश्चन में डाटा गिवन है वो हम लिख लेंगे। तो एरिया जो हमें दिया गया है वो कितना है, ninety into sixty metre square, ninety into sixty metre square ये आपको एरिया दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप क्वेश्चन में देख सकते हैं। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आपके पास हो जाएगा five hundred sorry five thousand four hundred ये आपका एरिया मीटर स्क्वायर ये हो जाएगा फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है। मतलब जिसमें हमें प्लांट पॉपुलेशन कैलकुलेट करनी है। स्पेसिंग जो आपको दी गई है thirty into fifteen centimetre square, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। स्पेसिंग आपको पार्टिकुलर क्रॉप्स की याद करनी पड़ेगी पड़ेगी जैसे कि सीरियल्स में वीट की, पैडी की ट्वेंटी इंटू टेन सेंटीमीटर, ठीक है। तो पार्टिकुलर क्रॉप की एक मतलब फिक्स्ड आपकी स्पेसिंग होती है, उसको आपको लर्न करना पड़ेगा। ये कभी कभी आपको क्वेश्चन में दे सकता है, वरना आपको पहले से क्वेश्चन कहता है अंडरस्टूड होना चाहिए, एग्जामिनर कहता है, ठीक है। हालांकि इसमें दिया है, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो आप स्पेसिंग हो गई आपकी thirty into fifteen centimetre square. तो अगर इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगी फोर हंड्रेड फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। और अगर इसको हम देखिए, आपका जो एरिया था ये मीटर स्क्वायर में था और जो स्पेसिंग है सेंटीमीटर स्क्वायर में है। अब दोनों की जो यूनिट है उसको हमको क्या करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा, यानी कि इक्वल करना पड़ेगा। अब देखिए सबको पता होगा कि एक हेक्टेयर जो होता है उसमें कितने होते हैं, टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर होते हैं। कितने होते हैं, टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर होते हैं। अब चूँकि हमारे पास फोर हंड्रेड फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसको हम इसको हमको क्या करना है, इसको हमको मीटर स्क्वायर में चेंज करना है। तो इसको हम क्या कर देंगे, इसको हम टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास निकल करके जो एरिया आ जाएगा zero point zero four five metre square, ये आपका एरिया आ जाएगा किसमें, मीटर स्क्वायर में। अब यहाँ पर हमारे पास दोनों की यूनिट इक्वल हो चुकी हैं, ठीक है। अब हम फार्मूला का यूज़ करेंगे कि फार्मूला क्या कहता है कि प्लांट पॉपुलेशन आपको निकालनी है। तो प्लांट पॉपुलेशन का जो देखिए ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा। प्लांट पॉपुलेशन जो होती है ये आपका जो फार्मूला होता है एरिया अपॉन स्पेसिंग। एरिया भी आपकी मीटर स्क्वायर में होनी चाहिए, ठीक है, और जो स्पेसिंग भी है वो भी मीटर स्क्वायर में होनी चाहिए, ठीक है। एरिया और स्पेसिंग दोनों का यूनिट जो होना चाहिए उस मीटर स्क्वायर में। अब यहाँ पर सी नहीं है, ये ये ब्रैकेट लगा हुआ है, ठीक है, ये मीटर स्क्वायर लिखा हुआ है नीचे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो एरिया भी आपकी मीटर स्क्वायर में और स्पेसिंग भी मीटर स्क्वायर में, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि एरिया भी आप सेंटीमीटर में कर लें तो और स्पेसिंग भी सेंटीमीटर में कर लें। तो मतलब कहने का ये आपका आ, मतलब है कि दोनों की यूनिट जो हैं वो इक्वल होने चाहिए, तभी आपकी जो कैलकुलेशन है वो वैल्यू आपकी एग्जैक्ट आएगी, वरना वेरिएट कर जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दोनों की वैल्यू को इक्वल कर लिया है। तो एरिया आपका जो है वो 5400 एंड जो स्पेसिंग आपको कैलकुलेट किया है मीटर स्क्वायर में वो zero point zero four five metre square. अब दोनों को हम जब डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो ये जो प्लांट पॉपुलेशन निकल के आएगी आएगी one lakh twenty thousand plants पर five thousand four hundred metre square, मतलब कि पर plot जो बात की गई थी, जो हमें गिवन एरिया दिया था ninety into sixty metre square, ठीक है। तो 90 into sixty metre square that means 5400 metre square में जो आपकी रिक्वायर्ड प्लांट पॉपुलेशन होगी वो होगी आपकी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पर plot या पर्टिकुलर एरिया के लिए आप प्लांट पॉपुलेशन कैलकुलेट करेंगे। अब पर हेक्टेयर की अगर बात की जाए तो उसके लिए चूँकि क्वेश्चन में पर हेक्टेयर भी पूछा गया है तो उसके लिए बात करके करते हैं। तो पर हेक्टेयर जैसे जानते हैं आपको, आप लोग एक हेक्टेयर में कितने आ, मीटर स्क्वायर होते हैं, टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर होते हैं, ठीक है। अब therefore five thousand four hundred metre square equal to one lakh twenty thousand plant, यानी कि आपके 5400 मीटर स्क्वायर में कितने प्लांट्स लगते हैं, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड प्लांट लगते हैं। Then for ten metre ten thousand metre square में कितने प्लांट्स लगेंगे, तो इसको हम कैलकुलेट करते हैं, यानी कि एक हेक्टेयर। तो यहाँ पर हम करेंगे ten thousand into one lakh twenty thousand plants upon five thousand four hundred area, ठीक है। इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो आपके पास जो पॉपुलेशन निकल करके आएगी ये हो जाएगी आपकी two lakh twenty two thousand two hundred twenty two, ठीक है। ये आपकी पॉपुलेशन निकल करके आ जाएगी। और जो ये प्लांट्स जो होंगे पर हेक्टेयर या पर ten thousand metre square area के अकॉर्डिंग होंगे। तो इस प्रकार से आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कैसे हम प्लांट पॉपुलेशन की कैलकुलेशन पर हेक्टेयर या पर्टिकुलर जो गिवन एरिया होगा उसके लिए करेंगे। फिर भी आपकी यदि कोई क्वारी रहे तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन आपके पूछा जाता है फर्टिलाइजर से, कैलकुलेशन फर्टिलाइजर सेंस मैन्योर से, तो उसके लिए भी मैं आपको वीडियो दूंगा, ठीक है। तब तक के लिए thank you, thank you for watching.